पलक जपकी और डबबा गायव वाली कहवत तो आपने सुनी ही होगी ऐसा ही एक मामला लखनव से सामने आया है जहां भूतनात बाजार के एक जुएलिरी सौप में एक चोर ने पलक जपकते ही पांच सोने की चैन लेकर रफू चक्कर हो गया दुकांदार ने या देख उसके पीचे दोर लगाई पर कुछ हासिल नहीं हो पाया इस गटना की जानकारी जब आसपास के दुकांदारों को मिली तो उनमें हर कब मच गया है और पुरे बाजार में भै का महौल है दुकांदारों ने कहा कि ये गटना पुलिस की बड़ी नकामी है और उनका कहना है कि इतनी बड़ी गटना है दिन दारे कैसे हो सकती है वहीं चोर को ये भनक भी नहीं लगी कि उनकी सारी ये करतूत CCTV कैमरे में कैद हो चुकी है पुलिस ने मामले को दर्ज कर लिया और DCP ने कहा है कि जल्दी ही आरोपी की गिरफतारी होगी और इसके लिए हमने स्पेसल टीम भी गठित कर ली है बारा बच के पचास मिनित के आसपास सफेद कलर शर्ट और ब्राउन चश्मा फैन के एक विक्ती आया हुआ था प्रस्तुत विक्ती जेवरात खरीटने के बहाना बनाते हुए दुकांदार से बादशीत करने लगता है कुछ जेवरात भी वो पसंद करता है जब वो जेवलरी सिलेक कर दिया गया है उन्होंने पैसा मंगवाने के बहाना बनाते हुए दुकांदार का ध्यान हट गया तो वही से वो कुछ जेवरात लेके गायब हो जाता है प्रस्तुत गटना में दिया हुआ तेरियर के अनिसार थाना गासिपूर द्वारा मुकत्मा अपराद संग्या 255 बटे 24 अंदरगत दारा 420-389 आईपीसी पंजिगरत किया गया है प्रस्तुत मुकत्मा के सफल अनावरन हिदू दो टीम गटित किया गया है अब चिक विदिक करवे किया जा रहा है मौके पर शांती है